जब हाला ग्रह के एक्यूजर, रोनन को गार्डियन्स ओव द गैलेक्सी के फर्स पार्ट में मार दिया जाता है, तो उसकी जगए डार्बेन क्री के लोगों की नई एक्यूजर बनती है, जिसके पास रोनन के जैसे वार हैमर होता है, उसको यूनिवर्सल वेपन भी कहते हैं डार्बेन ने अपने आपको हाला का सुप्रीमर घोशित कर दिया था, वो अपने साथियों के साथ एक लंबे समय से किसी चीज को ढूंड रही थी, और वो उसको एक बंजर पड़े घ्रह पर, खुदाई करने पर मिल जाता है, वो एक मैटल बैंड होता है, डार्बेन उसक तुरंत पहन लेती है, जिसकी वजह से उस बैंड से रोशनी के साथ उर्जा निकलती है, जो उसी के शरीर में समा जाती है, उसके बाद वो दूसरे बैंड को ढूंडने लगती है, क्योंकि ये बैंड जोडी में बनाया गया था, बिना दूसरे के अकेले बैंड की ताकत भ और उनको उनकी मा आईशा ने दिया था, जो एक जिन्न थी, कमाला अपने कमरे में अपनी इमेजिनेशन के सहारे एक कॉमिक ड्रॉकर रही होती है, जिसमें वो खुद कैप्टन मार्वेल के साथ दुश्मनों के चक्के छुड़ा रही होती है, जिसका सच्चाई से कोई मत चमकने लगा है, इससे पहले कमाला को समझ पाती, वो टेलिपोर्ट हो जाती है, कमाला के अचानक से टेलिपोर्ट होने से कुछ देर पहले, कैप्टन मार्वेल किसी अंजान भ्रमान में अपने स्पेश्शिप पर अकेली रह रही होती है, वो इस क्रल के टॉर्चर डिवा और यू आई, इस याद को देखते ही मार्वेल डिवाइस को अपने सीर से हटा देती है, उस शिप पर उसके साथ सिर्फ गूज होती है, जो एक बिल्ली है, और उसी ने फ्यूरी की आँख फोड़ी थी, तबी प्रित्वी के सौर मंडल में अपने सेवर यानी के एक अंतर पास हो, तो क्या वहाँ जाकर देख सकती हो, कि क्या हुआ है, तो मार्वेल उसका पता लगाने के लिए तयार हो जाती है, फ्यूरी आगे उसको बताते हैं, उस बड़ी हुई एनरजी से, सेवर के डाटा एनलाइजर रडार में कुछ खराबी आ गई है, तो मोनिका और उस उसके साथ MB-418 ग्रह पर आ जाती है, जहाँ डारबैन को बैंड मिला था, वहाँ आकर मार्वेल फ्यूरी को बताती है, यहाँ एक जंप पॉइंट है, जो बंद नहीं हो पा रहा, यह ऐसा है, जैसे यह अटक गया हो, मार्वेल को वहाँ पत्थर पर बैंड का एक ब्लू प्रिंट भी मिलता है, फिर वो उस जंप पॉइंट को देखने के लिए उसके नस्दीक चली जाती है, दूसी तरफ मोनिका भी अपने पास वाले जंप पॉइंट की रीडिंग लेने के लिए उसके पास पहुँच कर देखती है, कि वहाँ से अभी भी एनरजी लीक हो रही अब वो दोनों जैसे ही अपने अपनी जंप पॉइंट से निकलने वाली एनरजी को चूती है, ठीक उसी समय कमाला के हाथ पर बंधा बैंड चमकने लगता है, तब ही मोनिका स्विच होकर कैप्टन मार्वेल की जगह MB418 ग्रह पर आ जाती है, मार्वेल स्विच होकर कमाला के घर में और कमाला स्विच होकर मोनिका की जगहे उसके स्पेस सूट में टेलिपोर्ट हो जाती है, अब मोनिका की जगह कमाला को स्पेस में देखकर फ्यूरी का सर्च चकरा जाता है, असल में मोनिका बिना स्पेस सूट के उस घ्रह पर इसलिए जिन्दा थी, क्यूंकि व अमाला के घर वाले, मारवैल को उनके घर से निकलता देख हैरान हो जाते हैं। अब मारवैल उनके घर से निकल कर जैसे ही अपनी पावर्स को यूज करती है। तो वो वापस MB-418 ग्रैपर टैलिपोर्ट हो जाती है। अब उसको वहाँ क्रीके सैनिक दिखाई देते हैं। वो मार्वेल पर हमला कर देते हैं। तो मार्वेल उन सब को मार कर वापस अपने शिप पर आ जाती है। और फ्यूरी को बताती है, ये सब डार बैन का किया धरा है। और अब वो स्कुल्स को खतम करने गई है। ये अब refugee camp बना कर रह रहे होते हैं वही कमाला और उसकी family साथ ही मोनिक और फ्यूरीज बास से परिशान होते हैं कि आकिर वो तीनों एक दूसरे की जगे switch कैसे हो रही है इतने में मारवल टारनेक्स ग्रह पर आ जाती है वहीं सकल्स के refugee camp में डारवन अपने साथियों के साथ इसकल्स के समराठ ड्रोज के पास आकर उसको बताती है हमारे सुपरीमर के मारे जाने के बाद हमारे घ्रह हाला पर घ्रह युद छिड़ गया जिसकी वज़े से वहाँ सांस लेना भी मुश्किल है और हमारा सुरज लगबग बुझ चुका है इसलिए मैं इस ग्रह की हवा को अपने ग्रह हाला पर ले जाने आई हूँ और क्यूंकि हवा के बीना तुम लोग मारे जाओगे तो मैं तुम सभी स्कल्स को सम्मान के साथ हाला पर और हम सब अपनी दुश्मनी को भुलाकर मिलकर रहेंगे इतनी देर में मार्वल क्री के शिप में अंदर आ जाती है अब वो जैसे ही सैनिकों को मारने के लिए अपनी पावर यूज करती है तभी उसकी जगे कमाला स्विच होकर शिप पर आ जाती है जिसके सामने गूज वो बिल्ली दो सैनिकों को निगल जाती है उस मंजर को देखकर कमाला डर जाती है अब कमाला के पावर को यूज करने की वज़े से मोनिका वहां आ जाती है फिर वो तीनों जितनी बार अपनी पावर को एक साथ यूज करती हैं उतनी बार वो एक दूसरे की जगह पर लगातार स्विच होती रहती हैं अब वो तीनों उसी समस्या के साथ फ्यूरी के सेबर पर, क्री के शिप पर और कमाला के घर पर सैनिकों से लड़ती हैं सैनिकों को मारने के बाद मार्वेल क्री के सैनपती की बात सुनती है वो अपने आदमियों को बता रहा होता है कि अकेले बैंड से इतने सारे जंप पॉइंट बनाना बहुत खतरनाक है इसलिए अब नए जंप पॉइंट बनाने से पहले हमको दूसरा बैंड भी चाहिए इधर कमाला अपने घर पर सैनिको को बांध देती है तबी फ्यूरी के साथ मोनिका उसके घर आ जाती है उनको अपने घर देखकर खुशी से पागल हो जाती है उसको लगता है फ्यूरी उसको अपनी अवेंजर्स की टीम में शामिल करने आए हैं फ्यूरी के लोग उन दोनों किरी सैनिको को बंदी बना कर वहां से ले जाते हैं फिर सारी बातों को समझ कर मोनिका सब को बताती है लाइट एनरजी को एब्जॉर्व कर सकती है मैं लाइट की सारी तरंगों को देख और उसमें बदल सकती हूँ लेकिन तुम कमाला उस एनरजी को चीजों में बदल सकती हो इस बात को सुनकर कमाला अपनी पावर को जैसे ही यूज करने वाली होती है तब ही उसकी जगे कैप्टन मारवल स्विच होकर वहां आ जाती है मारवल को अपने सामने देखकर मोनिका थोड़ी सी सहम जाती है फिर वो वहां सब को बताती है हम तीनों का सोर्स कोड एनरजी है और उस अनिस्टेबल जम पॉइंट को हमारे एक साथ छोलेने से हमारी पावर्स एक दूसरे के साथ उलज गई हैं और हम जैसे ही अपनी पावर्स को यूज करते हैं तो हम सउच कर जाते हैं तबी मार्वेल उससे पूच्छती है तुमको पावर कब मिली तो मोनिका वउंड़ा वाली सारी कहानी उसे बता देती है फिर कमाला की मा उन दोनोंसे कमाला के बारे में पूचती है तो मारवेल उसे लेने अंतरिक्ष में चली जाती है लेकिन बीच में ही स्विच हो जाने की वज़े से कमाला उपर से नीचे गिरने लगती है तभी मोनिक अपनी पूरी ताकत लगा कर उड़ जाती है लेकिन एनरजी का रूप होने की वज़े से कमाला के आर पार निकल जाती है तो कमाला गिरने से पहले दोनों के चार उत्रफ एक शिल्ड बना लेती है लेकिन उनके जमीन से टकराने से पहले ही उसकी जगे कैप्टन मार्वेल आ गिरती है और वो दोनों डार्वेन के ship पर उसके सामने आकर गिरती है वहाँ जैसे ही डार्वेन को पता चलता है कैप्टन मार्वेल उसके ship पर थी तो वो बिना समय गवाए उस दूसरे band को पहन लेती है कमाला और मोनिका को जान से मारने के लिए हमला करती है तबी मार्वेल बीच में आकर उनको बचा लेती है तबी डारबेंड शिप से निकल कर इसकल्स की कॉलोनी पर आ जाती है तो वो तीनों भी वहीं पहुँच जाती है तो डारबेंड को लगता है इसकल्स ने मार्वेल को उनकी हिफाज़त के लिए बुलाया है इस बात से गुसा होकर वो अपने वार हैमर को बैंड पर दे मारती है जिससे निकलने वाली उर्जा वहाँ एक जम पॉइंट खोल देती है जो उस ग्रह की सारी हवा को हाला पर खीचने लगता है जिसकी वज़े से वहाँ तबहाई मच जाती है और पूरी कॉलोनी तूटने लगती है तो वो तीनों जितने स्कल्स को वहाँ से बचा सकती थी उनको उनके समराट ड्रोज के साथ अपने शिप पर लेकर ग्रह से निकल जाती है लेकिन बाकी बचे स्कल्स उसी ग्रह पर मारे जाते हैं ड्रोज के साथ बाकी बचे स्कल्स को सेफ जगा भेजने के लिए वलकरी को बुला कर उनको उसके साथ एसगार भेज देती है इधर हाला ग्रह पर डारबेन अपने बचे हुए क्री लोगों को उनका मास्क हटा कर सांस लेने को कहती है वो सभी 30 सालों के बाद साफ हवा में सांस ले पा रहे थे उसके बाद डारबेन सबसे वादा करती है कि वो बहुत जल्दी पानी और सूरज की रोशनी भी अपने घ्रह पर ले आएगी उसके बाद कमाला इस टीम का नाम दा मार्वल्स रखती है साथ ही वो दोनों को बताती है जब डारबेन ने जम पॉइंट खोला तो मेरा ये बैंड चमकने लगा उसकी बाद सुनकर मार्वल्स बताती है इसका मतलब ये क्वांटम बैंड्स हैं सिर्फ वही जम पॉइंट की मदद से ऐसा कर सकते हैं फिर वो उन दोनों को बताती है कि अगर क्रीकी कहानिया सची है तो युनिवर्स में बना हर एक जम पॉइंट क्वांटम बैंड से ही बना है इस पर मोनिका कहती है इसका मतलब दोनों क्वांटम बैंड मिलकर ही अलग-अलग गैलेक्सियों को जोडते हैं और एक बैलेंजड जम पॉइंट नेटवर्क बनाते हैं और अकेला बैंड सिर्फ एक अनिस्टेबल जम पॉइंट बना सकता है जो की बहुत खतरनाक है फिर तो डार बैंड को अगला जम पॉइंट बनाने से पहले हमें रोकना होगा तभी कमाला उनको बताती है उसने डार बैंड के शिप पर स्टार्स का मैप देखा था लेकिन अब उसको याद नहीं है तो मार्वल स्कल्स का टॉर्चिंग डिवाइस निकाल कर उन दोनों को उसको पहनने को कहती है इससे वो एक दूसरे की यादों में जाकर सब कुछ देख सकती है उसके बाद वो तीनों एक दूसरे की यादों को देखने लगते हैं उनको कमाला की याद से स्टार्स का मैप मिल जाता है फिर वो तीनों पता लगा लेती है 99.63 पानी है अलाधना का नाम आने से मार्वेल थोड़ा सा अजीब सा बहेव करती है उसके बाद वो प्लान बनाती है कि वो अलाधना पहुंचकर डारवेन से उसका बैंड चीन लेगी फिर वो जंप पॉइंट की मदद से अलाधना ग्रह पहुंच जाती है ग्रह वासी उनके ड्रेस बदल कर उनकी प्रमपरा के अनुसार राजकुमार के साथ नाचती गाती है मार्वेल अपने आने का मकसद बता कर राजकुमार और सेना को लड़ाई के लिए तयार करती है तबी डारवेन अपनी सेना के साथ वहां आ जाती है और राजकुमार से उसके आगे जुग दे जाती है तो मोनीका कमाला को वहां से भगा देती है फिर डार्बैन लड़ते वे मार्वेल को गुंसा मारती है जिससे वो दूर जाकर गिरती है और उसे मौका मिल जाता है वो वहां जंप पॉइंट खोल देती है जिसके प्रेशर से अलाधना का पानी हाला पर खिचने मुझको अपने बैंड को उससे बचाना था इसलिए उसने जंप पॉइंट खोला तो मार्वेल उनको सच्चाई बताते हुए कहती है कि क्रीपर हजारों साल से सुप्रीम इंटेलिजेंस का राज था जिसकी वज़े से वहां जंग छिड़ गई तो जंग को रोकने के लिए मैंने सुप्रीमर को खत्म कर दिया लेकिन उसके खत्म होते ही वहां सब कुछ बिगड़ता चला गया और मेरी वज़े से वहां तबहाई हुई जिससे हाला की हवा दूशित हो गई इसलिए वो लोग मुझको महाविनाशक कहते हैं और इसी गिल्टी की वज़े से मेरी परक्षित निकल जाने को कहती है तब ही फ्यूरी को पता चलता है वो सारे अंडे गूज के हैं जिसमें से उसके बच्चे निकलने शुरू हो जाते हैं इतनी देर में मार्वल कमाला और मोनिका सेवर पर आ जाते हैं वो देखती हैं बिल्लियों के बच्चों ने वहां मोनिका बताती है डार्वेन हमारा सुरजी हाला पर ले जाने वाली है इतने में बिल्ली के बच्चे सभी मेंबर्स को निगल जाते हैं उसके बाद फ्यूरी और कमाला की फैमिली बिल्लियों के साथ ही एसके पॉड में बैठ कर सही सलामत प्रित्वी पर आ जाते हैं बैंड देने से मना कर देती है जिससे वो जंप पॉइंट को बंदना कर दें और उसका बदला अधूरा नार है जाए तो मोनिका डार्वेन को बताती है तुम्हारा सुरज अभी भी पूरी तरह से बुझा नहीं है और उसको फिर से रोशन करने के लिए जितनी एनर्जी च जबाकर उससे उसका बैंड लेकर उसे पहल लेती है और इससे पहले वो दोनों बैंड को आपस में टकरा पाती तब ही मार्वेल उससे लेकर अंतरिक्ष में आ जाती है और अपनी उर्जा उन दोनों बैंड समें भर देती है अब डार्वेन को जैसे ही मौका मिलता है तो व कमाला मार्वैल और बैंड को वापस शिप पर ले आती है जंप पॉइंट को फटा हुआ देखकर मोनिका बताती है डार बैंड ने एक असमान ने वर्म होल बना दिया है और उसके दूसरी तरफ कोई दूसरी डामेंशन है यानि कि दूसरा आयाम जिसमें हमारा भ्रमान खिच चला जा रहा है फिर कमाला के पूछने पर मोनिका बताती है इसको बंद करने के लिए तुम और मार्वैल इतनी एनरजी बना सकती हो जितनी एनरजी से वर्म होल बना था और मैं उस सारी एनरजी को जमा करके उस वर्म होल के अंदर जाकर उसको ठीक कर सकती हूँ इस बात प बैंड को भी पहन कर उनको आपस में टकरा देती है जिससे बेहिसाब ऊर्जा निकलती है Marvell भी अपनी एनरजी मोनिका पर फैकने लगती है उन दोनोंकी एनरजी से मोनिका का पूरा शरीर ऊर्जा से भर जाता है और उसमें एक तारे जितनी ऊर्जा आ जाती है वो वार्म होल के दूसी तरफ जाकर उसको बंद करने लगती है लेकिन उसको बंद करने के चक्कर में मोनिका उसी आयाम में रह जाती है और मार्वेल भी उसको रोक नहीं पाती जिसकी वज़े से कमाला मार्वेल से लिपट कर बहुत रोती है उसके बाद कमाला प्रत्वी पर आकर फ्यूरी को बताती है मोनिका किसी अंजान आयाम में फस गई है और कैप्टन मार्वेल अपना वादा पूरा करने के लिए हाला गई है वो वहां के सूरज को फिर से रोशन कर देती है अब हाला पर हवा पानी और सूरज की रोशनी तीनो वापस आ चुकी थी उसके बाद मार्वेल सब को लेकर लूसियाना अपने दोस्त और मोनिका की मा मारिया के यहां आ जाती है वो सभी अपने समानों के साथ मार्वेल का भी समान उस घर में लगाने लगते हैं साथ ही कमाला का परिबार भी वही रहने के लिए आता है वही कम वो भी यहीं खत्म हो जाती है